अच्छी सेहत के लिए कुछ टिप्स। नंबर एक, आँखों से पानी आता हो तो रोज़ाना संतरे का जूस पिएं। नंबर दो, गर्म पानी के साथ खजूर खाने से कफ की परेशानी में आराम मिलता है। नंबर तीन, ककड़ी या खीरा खाने या रस पीने से शराब का नशा उतर जाता है। नंबर चार, छींक आने पर दो चम्मच सौंफ को पानी में डालकर उबाल लें। अब कुछ देर इसे ढककर रख दें। करीब 10 मिनट बाद छान कर इसे चाय को पिएं, तुरंत आराम मिलेगा। नंबर पाँच, दो तीन नींबू का रस ठंडे पानी में मिलाकर पिएं। ये मासिक धर्म में दर्द से तुरंत आराम देता है। नंबर छः, सेब का छिलका पूरा उतार के नमक लगा के सुबह खाली पेट खाएं। ये पुराना सिरदर्द खत्म कर देता है। नंबर सात, पेट फूल रहा है तो एक चौथाई चम्मच सोडा पानी में डालकर पीने से आराम मिलता है। नंबर आठ, गले में खराश है तो दो तीन तुलसी के पत्ते लेकर पानी में डालें और हल्की आंच पर उबालें। जब तुलसी का सारा रस निकल जाए तो इस पानी से गरारे करें। नंबर नौ, मुंह में छाले हैं तो केले का पेस्ट बना के शहद मिलाकर खाएं, तुरंत आराम मिलेगा। नंबर दस, हाई ब्लड प्रेशर है तो सुबह रोजाना दूध के साथ आंवला खाएं। ये ब्लड प्रेशर को कम करने की अच्छी तरकीब है। नंबर ग्यारह, दमा या अस्थमा है तो एक बड़ा चम्मच शहद और आधा चम्मच दालचीनी मिलाकर खाएं। नंबर बारह, डैंड्रफ से परेशान हैं तो नारियल तेल में थोड़ा नींबू मिलाकर बालों में लगाएं, आराम मिलेगा। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल स्टोरी टेलर हिंदी को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।